रही है बस आ गए हॉस्पिटल आ गए। बीपी बीपी क्या पता बीपी की दिक्कत ना हो कुछ है, नहीं पता नहीं गाइस हमारे घर को क्या हो गया।
दो मिनट के लिए व्लॉगिंग करना छोड़ नहीं सकते? दो तीन व्यूज कम आ जाएंगे तो कुछ तुम्हारा चला जाएगा, राशन कम हो जाएगा, लॉन्ड्री वाले का बिल नहीं दे पाओगे, टैक्स नहीं भर पाओगे, जीएसटी नहीं भर पाओगे। क्या हो जाएगा अगर एक मिनट के लिए, दो मिनट के लिए या आधे घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, एक दिन के लिए अगर व्लॉगिंग नहीं की तो?
हेलो दोस्तों, दीपिका आर्या की फ्रेंड मीशा ने payal malik और kritika malik को एक्सपोज किया उनकी ब्लॉग वीडियो देखकर। एक्चुअली एक ब्लॉग वीडियो में payal malik बहुत ज़्यादा बीमार थी, लेकिन फिर भी वो लोग ब्लॉग वीडियो शूट करना नहीं छोड़ रहा था। इसी के ऊपर मीशा ने कहा, तुम लोग एक दो दिन के लिए ब्लॉग वीडियो बनाना नहीं छोड़ सकती हो क्या? इतना ज़्यादा बीमार है फिर भी ये लोग ब्लॉग वीडियो बना रहा है। और दोस्तों मीशा ने कहा, ये लोग व्यूज़ के लिए नाटक भी कर सकता है। इसी के ऊपर payal malik और kritika malik ने अपना रिप्लाई देते हुए क्या कहा, पहले आप ये सुन लीजिए।
अभी बीमारी में भी मैंने हॉस्पिटल में एक टेक ले लिया था, मैंने गोलू को और भेजा था, उसमें भी लोगों ने बोला कि बीमारी ये फेक है, ये है वो है। मैं तो कहती हूँ भगवान दुनिया में कोई किसी, किसी के घर में बीमारी ना आए, किसी के घर में दिक्कत ना आए, सब हष्ट पुष्ट रहे, सब, सब घर में खुश रहे। मैं तो ये कहती हूँ हमारी दुआ हमेशा यही रहेगी। हमारे सारे सब्सक्राइब जो हमारे लिए बुरा लिखते हैं उनके लिए भी, जो हमारे लिए अच्छे लिखते हैं उनके लिए तो है ही है दुआ।
ये जो कोसते रहते हैं ना, तभी तो हमारे बच्चे इतने बीमार होते हैं। पड़ता है भाभी, फर्क तो पड़ता है। और मेरे
यार भैया कोस है यार, ठीक है भैया, आप हम लोगों को बोल रहे हो, बोल रहे हो, बच्चों को थोड़ी तुम, अगर तुम्हें दिक्कत है, जो गिने चुने मैं उन लोगों को बोल रही हूँ जो एक कमेंट लिख रही थी, मैं उस लड़की को बोल रही हूँ, अगर तुम्हें दिक्कत है तो आप मत देखो ना बच्चों की आईडी, इट्स ओके, आप मत देखो बच्चों को, मत देखो। आप, आप आ रहे हो, आप इतने बुरे बुरे कमेंट कर रहे हो, अगर कोई तुम्हारे बच्चे के बारे में बोले ना घर पे आके तो तुम्हें तो पता नहीं क्या हो जाएगा। और तुम एक छोटे से एक साल के बच्चे के लिए क्या क्या लिख रहे हो।
उसे बोलना तक नहीं आता ठीक से अभी।
बेचारा इतना प्यारा छोटा सा भगवान के रूप होते हैं बच्चे, उसके बारे में तुम लिख रहे हो जैसे पता नहीं उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। बिगाड़ा तो वैसे हम लोगों ने भी तुम्हारा कुछ भी नहीं है गाइस, पर आप लोग हमें बोलते हो कोई बात नहीं, आप सबका अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू होता है। बट यार देखो मैं यही बोलूंगी, प्लीज हमारे बच्चों के बारे में कुछ मत बोलो, नहीं बर्दाश्त होता।
बच्चों को दिखाना।
तो दोस्तों इसके ऊपर आपका क्या राय है, आप किसको सपोर्ट करते हैं? आप अपनी राय को नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखें।